नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। कोरोना के कोहराम के बीच world no tobacco day नया संदेश लेकर के आया है कि यदि आप धूम्रपान या तंबाकू का सेवन करते हैं तो तौबा कर लीजिए, क्योंकि ये महामारी उन लोगों को 50% ज़्यादा खतरे होते हैं जो ऐसा करते हैं। यानी कि जो धूम्रपान करता है उसको 50% ज़्यादा होने के चांसेज रहते हैं और इतनी ही मौत भी ज़्यादा हो सकती है। और ये कह रहा है डब्ल्यू एच ओ यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, जो तथ्यों के हवाले से ये बात आई है। अभी हमने सांसों पे संकट देखा है, किस तरीके से ऑक्सीजन की कमी की वजह से लोगों ने दम तोड़ा। कोरोना फेफड़ों पे अटैक करता है, सांसों पे अटैक करता है और धूम्रपान भी उसी को नुकसान पहुंचाता है। यही वजह है कि ऐसा करने वालों को 50% ज़्यादा खतरे बढ़ जाते हैं। सुनिए एक रिपोर्ट।
डब्ल्यू एच ओ की माने तो तंबाकू का धुआं सांस की नली और फेफड़ों में coronavirus के ए सी ई टू रिसेप्टर्स की संख्या बढ़ा देता है, जिससे कोरोना संक्रमण की चपेट में आने का खतरा बढ़ जाता है। धूम्रपान करने वाले लोग अगर coronavirus से संक्रमित हो जाते हैं तो उनके लिए वेंटिलेटर पर पहुंचने और मौत का जोखिम बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। धूम्रपान करने वालों को कोरोना का खतरा इसलिए भी ज़्यादा हो जाता है क्योंकि वे अक्सर अपने हाथों को होठ, होठों के संपर्क में लाते हैं, जबकि तंबाकू खाने वालों में संक्रमण का जोखिम इसलिए अधिक हो जाता है क्योंकि वे अपनी उंगलियों को मुंह में डालते हैं। हुक्का पीने वालों में भी संक्रमण का खतरा ज़्यादा होता है। गुटखा तंबाकू खाने के से अत्यधिक लार बनती है, जिसे थूकने पर संक्रमण के प्रसार का खतरा तेज़ी से बढ़ सकता है। गुटखा तंबाकू बॉडी की इम्यूनिटी को कमज़ोर बनाते हैं। इतना ही नहीं, इनसे heart disease, diabetes, high blood pressure की समस्या शुरू होने लगती है, जिनके बाद में खतरनाक परिणाम सामने आते हैं। जानकर के ताजुब होगा कि भारत में 27 करोड़ लोग तंबाकू का इस्तेमाल करते हैं। तंबाकू का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल करने वाले देशों में भारत का दूसरा स्थान है। तंबाकू के धूम्रपान से भारत में हर साल साढ़े नौ लाख लोगों की मौत हो रही है, जबकि तंबाकू खाने से हर साल साढ़े तीन लाख लोग दम तोड़ रहे हैं। भारत में हर रोज़ साढ़े तीन हज़ार से ज़्यादा लोगों की मौत तंबाकू से होती है। तंबाकू का धूम्रपान करने और खाने वाले लोगों में हार्ट अटैक, ब्रेन स्ट्रोक, फेफड़ों की बीमारी, सूजन और बलगम की वजह से फेफड़ों से ऑक्सीजन का न मिलना, टीबी और फेफड़ों का कैंसर की बीमारियां होने की संभावनाएं बढ़ जाती है। तंबाकू के धुएं में 4000 केमिकल होते हैं जो 36 तरह के कैंसर होने की संभावनाएं बढ़ाते हैं। अगर 3 इंच की तंबाकू भरी सिगरेट इतनी नुकसानदेह है तो इससे तौबा करने का विश्व विश्व तंबाकू निषेध दिवस से बेहतर मौका और कोई नहीं होगा।
जैसा कि आपने रिपोर्ट में सुना, एकदम तर्क क्लियर है क्यों उनको ज़्यादा चांसेज होते हैं। और इसलिए हम सबके लिए ज़रूरी है जो भी सेवन करते हैं कि अपने बच्चों के लिए, अपने परिवार के लिए तत्काल प्रभाव से इसका सेवन बंद कर दे, अदरवाइज कोरोना जल्दी अटैक करता है और 50% मौत के खतरे बढ़ जाते हैं। तो आप रहिए ना बेखबर, देखते रहिए InKhabar.